हेलो फ्रेंड्स, जायका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे वेज मटर पुलाव। इसे गुजराती में वटाना पुलाव कहा जाता है। अगर आप बिरयानी लवर हैं तो आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि हम पुलाव बना रहे हैं, लेकिन इसकी रेसिपी काफ़ी हद तक बिरयानी से मिलती जुलती है। यकीन मानिए, आप जब इस रेसिपी को एक बार ट्राई करेंगे तो बार बार आपको इसे खाने का दिल चाहेगा। और इस रेसिपी की एक ख़ास बात यह है कि ये रेसिपी मैंने मेरी आंटी से सीखी है और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वेज मटर पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका एक सीक्रेट मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो गांठिए लहसुन के लिए हैं, इसे छील लेंगे। साथ ही में मैंने दो इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे भी हम छील लेंगे। और दस सूखी लाल मिर्च ली है। लाल मिर्च को मैंने दस मिनट के लिए पानी में भिगो दिया था। और इन सारी चीज़ों का हम मिक्सी जार में पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो इसमें चार से पाँच टेबलस्पून जितना पानी ऐड करके इसे अच्छे से पीस लेंगे। अब हम चावल बॉईल करेंगे। तो चावल बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर पानी लिया है। इस पानी में ऐड करेंगे पाँच काली मिर्च, एक बादियान का फूल और एक दालचीनी। साथ ही में इसमें डेढ़ टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और हाई फ्लेम पर पानी को पहले अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तो पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें सोक किए हुए बासमती चावल ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा किलो बासमती चावल लिए हैं। इसे मैंने दो से तीन बार पानी से धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। इसे एक बार चला लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर चावल को तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये 90 परसेंट तक बॉईल ना हो जाए। तो मीडियम फ्लेम पर चावल को 20 मिनट के लिए बॉईल कर लिया है। ये देखिए, चावल 90 परसेंट तक कुक हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और छन्नी की मदद से इसका ज़्यादा का पानी निकाल लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक पैन में पाँच टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें मैं कुछ खड़े मसाले ऐड करूँगी, जैसे कि एक टीस्पून जीरा, सात से आठ काली मिर्च, एक बादियान का फूल, एक दालचीनी का टुकड़ा और पाँच लौंग। और कुछ सेकंड्स तक हम खड़े मसालों को तेल में सोटे कर लेंगे।
और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी साइज़ की कटी हुई प्याज। देखिए यहाँ पर प्याज बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप प्याज ना ऐड करना चाहें तो इसे स्किप कर दें। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक तेल में फ्राई कर लेंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक हमने प्याज को तेल में फ्राई कर लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो बड़ी साइज़ के आलू। तो यहाँ पर मैंने आलू को छील कर इस तरह से थोड़े बड़ी साइज़ के टुकड़ों में कट कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। तो यहाँ पर मैंने एक कप मटर लिए हैं। और दो मिनट के लिए आलू और मटर को तेल में फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो हमने इसे दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया है। अब हमने जो लाल मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाकर रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला और एक टीस्पून धनिया पाउडर। क्योंकि हमने चावल में भी नमक ऐड किया है, इसलिए मसाले में नमक ऐड करते वक्त ध्यान रखेंगे। तो हमने यहाँ पर सिर्फ़ एक टीस्पून नमक ऐड किया है। इसमें एक चौथाई कप जितना पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमने पुलाव के लिए जो पेस्ट बनाया है, उसमें हमने 10 सूखी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आप इसे थोड़ा स्पाइसी रखना चाहते हैं तो सूखी लाल मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे कवर करके लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो अभी इसे लो फ्लेम पर पकते हुए सिर्फ़ पाँच मिनट हुई है। तो मसाला नीचे लग ना जाए, इसलिए एक बार इसे चेक कर लेंगे। और इसे फिर से कवर कर देंगे और तब तक पकाएँगे जब तक आलू 80 परसेंट तक कुक ना हो जाए। तो इसमें सारे मसाले ऐड करने के बाद मैंने इसे बीच में चेक किया था। तो टोटली मैंने इसे 10 मिनट के लिए पकाया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आलू 80 परसेंट तक कुक हो चुके हैं और सारे मसालों की भुनाई अच्छे से हो चुकी है और इसका जो तेल है वो भी सरफेस पर आने लगा है। तो इसे एक बार चेक कर लेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो यहाँ पर मैंने आधा कप दही लिया है। इसमें दही ऐड करने से पहले आप दही को पहले अच्छे से फेंट लीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
साथ ही में तीन नींबू का रस ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही और नींबू का रस ऐड करने के बाद हम इसे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर और पका लेंगे। तो दही और नींबू का रस ऐड करने के बाद मैंने इसे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर और पका लिया। अब इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे क्योंकि हमें इसमें इस तरह की थोड़ी तरी बाकी रखनी है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और पुलाव को दम करने की तैयारी कर लेंगे। तो दम करने के लिए हम चावल और मसाले की लेयर बना लेंगे। तो सबसे पहले हम बॉईल किए हुए चावल की आधी क्वांटिटी इसमें ऐड कर देंगे और इसकी एक लेयर सेट कर लेंगे। चावल की एक लेयर लगाने के बाद हमने जो पुलाव के लिए मसाला तैयार करके रखा है, उसे ऐड कर देंगे। तो इसे हम पूरा ही ऐड कर देंगे और इसकी भी एक लेयर सेट करेंगे। चावल और मसाले की एक एक लेयर सेट करने के बाद हम इसके सेंटर में थोड़ी सी दही ऐड कर देंगे। इस तरह से जब आप इसमें दही ऐड करेंगे तो इसका टेक्सचर बिल्कुल पनीर जैसा हो जाएगा। वैसे तो ये स्टेज बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप दही इस स्टेज पर ना ऐड करना चाहें तो इसे स्किप कर दें। और अब हम इसमें टमाटर की स्लाइसिस रख देंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को इस तरह से स्लाइसिस में कट कर लिया है। तो इन स्लाइसिस को हम इस तरह रखेंगे कि पेन टमाटर की स्लाइसिस से अच्छे से कवर हो जाए। तो इतनी रेसिपी देखने के बाद आपको ये रियलाइज़ तो हुआ ही होगा कि ये पुलाव नॉर्मली हम जो घर पर पुलाव बनाते हैं उससे काफ़ी हटके है। इसकी रेसिपी बहुत ही मज़ेदार है और स्वाद में भी ये बहुत ही शानदार है। ये किसी बिरयानी से कम नहीं है। तो आप इस रेसिपी को एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारे साथ कमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो टमाटर की लेयर अच्छे से सेट करने के बाद बाकी बचे हुए उबले हुए चावल हम इसमें ऐड कर देंगे और इसका भी एक लेयर तैयार कर लेंगे। और अब हम इसमें ऑरेंज फ़ूड कलर ऐड कर देंगे। तो देखिए, आप यहाँ पर अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा भी फ़ूड कलर ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून केवड़ा वाटर और एक टीस्पून देसी घी ऐड कर देंगे। और गार्निशिंग के लिए इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे। साथ ही में ऐड कर देंगे फ्राई की हुई प्याज। देखिए, अभी तक हम पुलाव को दम करने की तैयारी कर रहे थे, इसलिए हमने गैस की फ्लेम को ऑफ़ रखा था।
अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसे कवर करके दो मिनट तक हाई फ्लेम पर और दो मिनट के बाद गैस की फ्लेम को लो करके तीस मिनट तक इसे लो फ्लेम पर दम करेंगे। देखिए, आप इसे दम करते वक्त नीचे तवा भी रख सकते हैं या फिर अगर आपने मोटे तले का बर्तन लिया है तो आप डायरेक्ट चूल्हे पर ही दम कर लें। तो देखिए, मैंने इसे कवर कर दिया और शुरुआत के दो मिनट मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा, फिर लो फ्लेम पर मैंने इसे तीस मिनट के लिए दम कर लिया। अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे सर्व कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है वेज मटर पुलाव या फिर वटाना पुलाव। आप इसे दही के रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन ऐसे ही ये पुलाव बहुत मज़ेदार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो आप इसे फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर करें और रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसे ही आसान, यूनिक और सिंपल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे जायका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।